नमस्कार, आइए जानते हैं अपडेट xtreme 160R के बारे में। इसमें आपको पहली कलर यहाँ पर देखने को मिलेगी स्पोर्ट्स रेड, दूसरी आपको देखने को मिलेगी वाइब्रेंट ब्लू और तीसरी मिलेगी पर्ल सिल्वर व्हाइट, चौथी आपको मिलेगी मैट ब्लैक और नई कलर यहाँ पर देखने को मिलेगी स्टील 2.0 वाली एडिशन के नाम से। गाड़ी के दोस्तों हम बात करेंगे डुअल डिस्क ब्रेक का आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिलता है एबीएस के साथ। शानदार आपको एग्जॉस्ट सिस्टम यहाँ पर देखने को मिली है। डुअल टोन कलर आपको देखने को मिलेगा। हीरो एक्सट्रीम दोस्तों आपको ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी और यहाँ पर दोस्तों वन लिखा गया है। इसके रियर प्रोफ़ाइल की हम बात करेंगे एलईडी आपको मिल जाते हैं टेल लाइट, स्प्लिट आपको गैप रेल यहाँ पर दी गई है। साथ ही आपको दोस्तों मिलते हैं एलईडी में ही इंडिकेटर्स। यहाँ पर आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगी, ओपन वाले चैन कवर दी गई है। तो कुछ ऐसे आपको देखने को मिल जाती है सिंगल सीट। ये है इसकी नई एडिशन जिसे हम जानेंगे स्टील्थ 2.0 के नाम से। इसमें दोस्तों आपको यहाँ पर रेड कलर का देखने को मिल जाता है सस्पेंशन। यहाँ पर आपको थ्री में दोस्तों देखने को मिलेगी एक्सट्रीम स्टील्थ की ब्रांडिंग। ग्रैब हैंडल आपको रेड में देखने को मिलेगी। शानदार आपको मिलता है हैंड गार्ड जिसे बहुत लोग नकल गार्ड भी कहते हैं। इंजन कॉल के साथ ही गाड़ी आती है। इसके फ्रंट प्रोफ़ाइल के दोस्तों हम बात करेंगे एलईडी आपको मिल जाते हैं हेडलाइट और डीआरएल। तो आपको दोस्तों एलईडी में ही इंडिकेटर देखने को मिलेगी। सामने आपको मिलेगा दोस्तों हीरो का थ्री एम्बलेम। यहाँ पर आपको ब्लैक स्टैंडर्ड देखने को मिल जाता है साइड मिरर। यहाँ पर आपको दोस्तों फुल डिजिटल मीटर देखने को मिल जाती है ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के साथ। गियर पोजीशन इंडिकेटर आपको देखने को मिलेगी, क्लॉक आपको देखने को मिलेगी, फ्यूल की इंडिकेशन है दोस्तों। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर की जानकारी है। डिजिटल आपको आरपीएम मीटर देखने को मिलती है। साथ ही आपको साइड स्टैंड की सेंसर देखने को मिलेगी। एफआई इंडिकेशन है, न्यूट्रल की इंडिकेशन है, लो बीम हाई बीम की जानकारी है। लेफ़्ट और राइट टर्न की इंडिकेशन आपको देखने को मिलेगी। एबीएस की लाइट मिलती है। साथ ही आपको मिलती है दोस्तों लो फ्यूल की वार्निंग भी। ये वाली गाड़ी ज़ीरो से साठ की स्पीड पकड़ती है केवल 4.7 सेकंड में। इसमें आपको मिलता है 163 सीसी का एक्सेंस का एफआई इंजन। पावर आपको देती है 15 बीएचपी की टॉर्क यहाँ पर जनरेट करेगी 14 न्यूटन मीटर की। ये वाली गाड़ी आती है फाइव स्पीड के ट्रांसमिशन के साथ। सामने आपको मिलेगी 276 mm की disc brake single channel ABS में और पीछे आपको मिलती है 220 mm की डिस्क, 130 mm की आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगी। सामने आपको मिलते हैं सौ अस्सी सत्रह के ट्यूबलेस टायर, पीछे आपको मिलते हैं एक सौ तीस सत्तर सत्रह के। तेरह सौ सत्ताईस एमएम के आपको व्हील बेस देखने को मिलेगी। वन सिक्सटी सेवन एमएम की आपको मिल जाती है ग्राउंड क्लियरेंस। सेवन नाइनटी एमएम की इसकी सीट हाइट है। इसके अंदर दोस्तों हम बात करेंगे सिंगल डिस्क की वेट के बारे में तो वो है one thirty eight point five kilogram और डुअल डिस्क की वेट है one thirty nine point five kilogram. Fuel tank आपको मिल जाती है बारह लीटर की। तो अब इसकी दोस्तों पहली वेरिएंट है xtreme 160R के फ्रंट डिस्क वाली मॉडल। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख बीस हजार, ऑन रोड कीमत है एक लाख बयालीस हजार रुपए से लेकर एक लाख पैंतालीस हजार रुपए के अंदर ही। फिर इसकी दूसरी वेरिएंट है डुअल डिस्क वाली मॉडल जिसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख तेईस हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख छियालीस हजार रुपए से लेकर एक लाख उनचास हजार रुपए के अंदर ही। इसकी तीसरी वेरिएंट है xtreme 160R stealth वाली मॉडल जिसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख पच्चीस हजार, ऑन रोड कीमत है एक लाख अड़तालीस हजार रुपए से लेकर एक लाख इक्यावन हजार रुपए के अंदर ही। फिर आपको इसकी दूसरी वेरिएंट यहाँ पर देखने को मिलती है स्टील्थ टू पॉइंट जिसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख इकतीस हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख चौवन हजार रुपए से लेकर एक लाख उनसठ हजार रुपए के अंदर ही। आप अगर दोस्तों लेने की मन बना रहे हैं सबसे top model steel two point वाली वेरिएंट, तो अगर आप करते हैं पैंतालीस हजार रुपए तक की डाउन पेमेंट तो आपको लोन अमाउंट लेना पड़ेगा एक लाख नौ हजार रुपए का। ग्यारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी पांच हजार पांच सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे चार हजार छह सौ, तीन साल की हम बात करेंगे चार हजार तीस रुपए आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है। यह है दोस्तों नई वाले xtreme 160R के बारे में दोस्तों अपडेट। वीडियो को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों चैनल को ऐसे ही जानकारी वाले वीडियोस कम समय में पाने के लिए। Thanks for watching, stay tuned with Pawan.